राधे राधे सभी को, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel dailytasteoflife में। आज मैंने जो अचार बनाया है वो अचार हमारे राजस्थान में सबसे पहले से बनता आ रहा है, यानी कि तेल और विनेगर तो बाद में आए हैं, उससे पहले भी हमारे राजस्थान में अचार डाला जाता था। वो सिर्फ पानी के सहारे ही उस अचार को कई दिनों तक रखा जाता था और आराम से खाया जाता था। उसी की रेसिपी आज मैं आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे ना ऑयल का इस्तेमाल करेंगे ना विनेगर का, सिर्फ पानी के सहारे ही ये मिर्चियाँ एक एक डेढ़ डेढ़ महीने तक आराम से चल जाया करती थी और वही रेसिपी मैं आज आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। तो फटाफट से रेसिपी देख लीजिए। इस अचार के लिए देखिए थोड़ी मोटी वाली मिर्ची लेनी है। इस तरीके की मार्केट में आसानी से मिल जाती है। सबसे पहले मिर्ची के बीच में से कट लगाया जाता है। कुछ लोग इसको चीरा या फाड़ी भी बोलते हैं। इसका डंठल नहीं हटाया जाता, इस मिर्ची को डंठल के साथ ही अचार बनाया जाता है, तभी ये अचार इतने दिनों तक टिकता है। अचार डालने के लिए सबसे पहले पानी से शुरुआत होती है, यानी कि ये अचार पानी वाली मिर्ची का अचार है। तो सबसे पहले एक पतीले के अंदर पानी को गर्म किया जाता है। जब पानी बढ़िया से बॉईल होने लगे, भाप निकलने लगे, तो उसके अंदर सारी मिर्ची को हम छोड़ देंगे। यहाँ पे मिर्ची को हमें बहुत ज्यादा बॉईल नहीं करना है। उबलते पानी में डालने के बाद सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए इसको बॉईल करना है। इतनी ही देर में मिर्ची का जो कलर चेंज हो जाएगा, बस इतना ही हमें इनको बॉईल करना है। अगर हमने इसको बहुत ज़्यादा बॉईल कर लिया तो मिर्ची गल जाएगी और फिर अचार डालने लायक नहीं रहेगी। तो इस बात का ध्यान रखते हुए सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ही गर्म पानी में इसको उबालना है। ये देखिए यहाँ पे जब मिर्ची अच्छे से उबलने लगे तो इस तरीके से इन्हें ऊपर नीचे करते रहना है ताकि हर तरफ से मिर्ची है वो बराबर पक जाए। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, पाँच से सात मिनट के अंदर ये सारा प्रोसेस हो जाता है। फटाफट से इनको चीरा लगाया है और गर्म पानी के अंदर डाल दिया है। आप देख पा रहे हैं हल्का हल्का मिर्ची का कलर चेंज होना शुरू हो गया है, यानी कि पहले डार्क ग्रीन था मिर्ची का कलर और अब देखिए आप जब बॉईल हो जाएगी तो ये बिल्कुल लाइट ग्रीन में बदल जाएगी। एक दो मिर्ची तो आपको इसमें दिख भी रही होगी जो कि पानी में बढ़िया से बॉईल हो चुकी है, उनका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। पाँच से सात मिनट के लिए इनको ढक के रखेंगे और फिर इनको हम किसी दूसरे बर्तन में निकाल देंगे ठंडा होने के लिए। जब ये बढ़िया सी ठंडी हो जाएंगी तब इनको हम अचार में परिवर्तित करेंगे, इनके अंदर अचार का मसाला भरेंगे। ये देखिए आप देख पा रहे हैं कितना बढ़िया इनमें कलर आ गया है, हल्का लाइट ग्रीन इनमें कलर आ गया है, मिर्ची का कलर चेंज हो गया है, यानी कि अभी इन्हें इतनी ही बॉईल करनी है। अब इनको हम प्रॉपर ठंडा करेंगे। अब इनको मैं एक दूसरे बर्तन में ट्रांसफर कर रही हूँ। अगर आपके पास टाइम नहीं है, थोड़ा जल्दी अचार बनाना है, तो आप किसी प्लेट के अंदर निकालकर पंखे के नीचे इनको ठंडा कर लें। लेकिन मेरे पास तो टाइम ही टाइम है, तो मैं क्या करती हूँ, इस तरीके से दूसरे पतीले में निकाल लेती हूँ। दूसरे पतीले में निकालने के बाद पाँच से सात मिनट के लिए रखा रहने देंगे और इतनी ही देर में ठंडी हो जाएगी।
लेकिन मिर्ची निकालने के बाद देखिए ये जो पीछे पानी बच गया है, इसको हम बिल्कुल भी नहीं फेंकेंगे, क्योंकि इसी पानी को हम इस मिर्ची के अचार में काम में लेंगे। ये पानी है, ये मिर्ची का जो पानी है, यही यहाँ पे विनेगर का काम करता है। तो इस पानी को हम बढ़िया से ठंडा होने देंगे और फिर हम मिर्ची के काम में लेंगे। देखिए मिर्चियाँ प्रॉपर ठंडी हो चुकी हैं। आज वाला जो अचार है वो मेरी सासू माँ बना रही हैं। हमारे घर के जितने भी अचार हैं वो माँ ही बनाते हैं, क्योंकि इनके हाथ का अचार कभी भी खराब नहीं होता। हम जब बचपन में थे, छोटे बच्चे थे, तब हमारी बुआ डालती थी अचार और बुआ के हाथ की मिर्ची कभी खराब नहीं होती थी। बुआ जी अचार कैसे बनाते थे वो रेसिपी तो याद नहीं है, क्योंकि हम बहुत छोटे थे, तो रेसिपी की तरफ कभी ध्यान भी नहीं दिया, बस मिर्ची खा लिया करते थे। लेकिन जो सासू माँ बनाती हैं वो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। माँ भी बहुत ही बढ़िया अचार बनाते हैं, तो आप एक बार इनकी पूरी रेसिपी देख लीजिए। मिर्ची को बॉईल करने से पहले भी कट लगा सकते हैं, लेकिन माँ यहाँ पे बाद में कट लगाते हैं। माँ का कहना है कि बाद में कट लगाने से बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो इस तरीके से देखिए मिर्ची का कट है वो जब लगाएं तो प्रॉपर तरीके से लगाएं, क्योंकि अगर आधी जगह मसाला भरे बिना रह गया तो मिर्ची का अचार है वो जल्दी खराब हो जाएगा। और ये वाला पानी वाला अचार है ये बहुत दिनों तक चलता है हमारे घर में। तो आपके घर में ये अचार कौन बनाता है मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। और क्या आप ये रेसिपी पहली बार देख रहे हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो इस रेसिपी को एक बार अपने घर पे जरूर ट्राई करिएगा, बहुत मजा आता है ये मिर्ची खाने के बाद। एक बार आप इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिए। अगर एक बार आपने बना ली तो आप ये अचार हर बार बना के रखेंगे। ये वाली मिर्ची मेरे घर में हमेशा रहती है, मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। दही के साथ सुबह नाश्ते में ये एक मिर्ची लेने में बहुत ही बढ़िया लगती है। और इसका जो पानी है उसका तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया लगता है मुझे। तो आप भी एक बार इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिए और फिर मुझे फीडबैक दीजिए आके कि आपके घर में ये रेसिपी कैसी बनी। यहाँ तक की रेसिपी आपको समझ में आई होगी। पानी में बॉईल किया है और मिर्ची के अंदर कट लगाया है। देखिए कितनी आसान रेसिपी है, पहली ही बार में आप भी परफेक्ट रेसिपी बना के तैयार कर लेंगे। अब हम इस मिर्ची में मसाला भरेंगे। देखिए माँ के तो हाथों में मेजरमेंट होता है, उन्होंने यहाँ पे हाथ के हिसाब से यानी कि मिर्ची के अंदाज का यहाँ पे राई और सौंफ पीस के ले लिया है और यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक ऐड कर रहे हैं। इन दोनों चीजों को बढ़िया से मिक्स कर लिया है। कटोरी से अगर यहाँ पे मैं आपको मेजरमेंट बताऊं तो एक कटोरी यहाँ पे राई आपको लेनी है, एक कटोरी सौंफ और आधी कटोरी यहाँ पे आपको नमक लेनी है और थोड़ी सी यहाँ पे कलौंजी जाएगी यानी कि एक छोटी चम्मच। यही इसका रेशियो रहता है और इसी से बढ़िया से ये मसाला बनके तैयार हो जाता है। और यहाँ पे हमें ऑयल, विनेगर, नींबू और किसी भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है। इन तीनों ही चीज़ों से बहुत ही बढ़िया खटाई आ जाएगी अचार में और बहुत ही बढ़िया इसमें टेस्ट आएगा।
अब एक एक मिर्ची को उठाते हुए जहाँ से कट लगा है वहाँ से हटाते हुए देखिए बीच में से प्रॉपर यहाँ पे मसाला भर रहे हैं। और मसाला है वो पूरा मिर्ची में अच्छे से फिल होना चाहिए, तभी मिर्ची का अचार है वो लंबा टिकता है। ये हमारे राजस्थान की सबसे ट्रेडिशनल रेसिपी है। हमारे घर की माँ और दादी सबको आती होगी, सबने इस तरीके का पानी वाला अचार बनाया होगा। तो आप लोग भी सीख लीजिए, बहुत ही आसान है। जो बिगनर्स हैं, नए बच्चे हैं, अभी खाना बनाना सीख रहे हैं, वो भी इस तरीके का अचार बना सकते हैं घर पे बिना किसी प्रिजर्वेटिव के। सिर्फ पानी से आप इस तरीके का अचार बना सकते हैं। एक बार आपको यकीन नहीं होगा, लेकिन आप एक बार बना के देखिए, एक महीने तक ये अचार खराब नहीं होता। वो फ्रिज में रख के आप इसको छह महीने तक स्टोर कर सकते हैं। इस तरीके की पुरानी अचार बनाकर हमारे घर में पुरानी सभ्यता वापस हम जिंदा रख सकते हैं कि पुराने टाइम में जब तेल और विनेगर नहीं थे तब अचार कैसे बनाया जाता था। इस तरीके की बातों से हम हमारी सभ्यता को जिंदा रख सकते हैं। थोड़ा बहुत आज के बच्चों को भी ज्ञान हो जाएगा कि बिना ऑयल और बिना प्रिजर्वेटिव के अचार कैसे बनाया जाता है। तो आप लोग देख लीजिए, बहुत ही आसानी से ये अचार बनके तैयार हो गया है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। ये देखिए जी, कितना स्वादिष्ट और कितना सुंदर अचार माँ ने बना के तैयार कर दिया है। आधे घंटे के अंदर ये अचार बन के तैयार हो जाता है और आपको इसको धूप में रखने की भी आवश्यकता नहीं है, आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं। दूसरे दिन, तीसरे दिन ये मिर्ची खाने लायक हो जाती है। आपको कोई धूप नहीं दिखानी है और कोई यहाँ पे कोई प्रिजर्वेटिव नहीं डालना है। अब इन सभी मिर्ची को एक एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लेंगे। कोई भी प्लास्टिक का, कांच का कोई भी डब्बा ले सकते हैं, बस अच्छे से धुला हुआ होना चाहिए और अंदर से सूखा हुआ होना चाहिए। यहाँ पे हम पानी ही का ही इस्तेमाल करेंगे। आप सोच रहे होंगे सूखा हुआ क्यों होना चाहिए जब ऊपर से हमें पानी डालना है। पानी डालना है लेकिन वो पानी नॉर्मल पानी नहीं है, उसी पानी के अंदर हमने मिर्ची को बॉईल किया था, तो वो पानी अब नॉर्मल पानी नहीं है, वो एक प्रिजर्वेटिव का काम करेगा। और अदर पानी है वो कच्चा पानी है, वो इसके अंदर हम इस्तेमाल नहीं कर सकते। सभी मिर्ची को एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लिया है और ऊपर से पानी डाल देंगे। है ना कितना आसान। ये रेसिपी देखते हुए किस किस के मुंह में पानी आ रहा है, फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। माँ के हाथ की तो हर रेसिपी वैसे ही बहुत स्वादिष्ट होती है। क्या आपकी माँ भी इस तरीके का अचार बनाती हैं? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और आप आने वाले दिनों में मेरे से कौन सी रेसिपी जानना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं आपके लिए वो रेसिपी अवश्य लेके आऊँगी। यहाँ पे देखिए मिर्ची का अचार बन गया है। काचरे की अचार की वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड की हुई है, वो भी आप वहाँ जाके देख सकते हैं।
और आपको कौन से अचार की रेसिपी जाननी है मुझे फटाफट से कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरी माँ को और सासू माँ को दोनों को ही सारे तरीके के अचार बनाने आते हैं। ये वही पानी है जिसमें हमने मिर्ची को बॉईल किया था। अब हम इसको मिर्ची के डब्बे के अंदर डाल देंगे, ऊपर तक भर देंगे, कंटेनर को पूरा फिल कर देंगे पानी से। अब ये अचार बन गया, देखिए परफेक्ट तरीके से। ढक के रख दीजिए, दो से तीन दिन के अंदर ये खाने लायक हो जाएगा। और इतना बढ़िया लगता है खाने में, एक बार अगर आपने बना लिया तो आप हर बार बनाएंगे। तो मुझे बताइए फिर आप कब ट्राई करने वाले हैं ये रेसिपी, और क्या आपके घर में भी ये रेसिपी हर बार बनाई जाती है? मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताइएगा। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो फटाफट से वीडियो को लाइक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, ताकि आपके पास इसी तरीके की बढ़िया बढ़िया वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। और आप एक बार अपने channel daily taste of life पे ज़रूर विजिट करिए, यहाँ पे आपको हर तरीके की रेसिपी देखने को मिलेगी जो कि आपके डेली यूज में काम आती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।